उत्तरकाशी में हुए सुरंग हादसे में जिस तरह से 40 श्रमिकों के भीतर फंसे हुए हैं, उन्हें बाहर निकालने के लिए रेस्क्यू ऑपरेशन चलाया जा रहा है। खुद मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी इस पूरे ऑपरेशन पर नजर बनाए हुए हैं। सुरंग में फंसे श्रमिकों के परिजनों से भी मुख्यमंत्री ने बात की है और भरोसा दिलाया है कि जल्द सभी श्रमिकों को बाहर निकाल लिया जाएगा। मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी ने कहा है कि जो श्रमिक अंदर फंसे हुए हैं उनके परिवारों से भी बात हुई है, सभी वहां सुरक्षित हैं, जल्द से जल्द वह सुरक्षित बाहर आ जाएंगे। हम सब इसी काम में लगे हुए हैं।
नज़दीक से देख रहे हैं और मैं स्वयं वहाँ गया भी था। प्रभावित जो परिवार के परिजन हैं उन सबसे भी मैंने बात की है। जो श्रमिक भाई अंदर हैं उनके पारिवारिक जनों से भी बात हुई है। सभी वहाँ पर कुशल हैं और जो ह्यूम पाइप इत्यादि हैं, टेक्निकल टीम उसको असेंबल्ड करने में लग गई है और जो भी समय लगेगा जल्दी से जल्दी जो है कुशलता उनकी कुशलता से बाहर आ जाएं, इसी काम में हम सब लोग लगे हुए हैं। और मुझे लगता है कि अभी सभी सकुशल हैं और लगातार उनको भोजन सामग्री और पानी और साथ में ऑक्सीजन की सप्लाई हो रही है। सभी लोग लगातार उस पर नज़र बनाए हुए हैं।
सर, ऑपरेशन काफ़ी तेज़ी से चल रहा है, कुछ कुछ थोड़ी सी दिक्कतें भी आ रही है, लेकिन उसको भी पूरा किया जा रहा है। लेकिन सर अगर कुछ और ज़रूरत पड़ेगी तो क्या भारत सरकार से आप बात करेंगे सर?
नहीं, भारत सरकार से लगातार बात हो रही है। माननीय प्रधानमंत्री जी स्वयं सारी घटना को नज़दीक से देख रहे हैं, जानकारी प्राप्त कर रहे हैं और जहां भी जिनको निर्देश होने हैं वहां से हो चुके हैं। और हमने ये भी कहा है कि चूँकि टनलों का काम हमारे उत्तराखंड में बहुत ज़्यादा है, जगह-जगह पर टनल बन रही है, इसलिए निकट भविष्य में हम जितनी भी टनल बन रही है उनकी भी सभी की समीक्षा करेंगे एक बार की सभी टनलें किस प्रकार से सुरक्षित तरीके से आगे भी जो है उन पर काम चले और सुरक्षित तरीके से उनका निर्माण हो, क्योंकि आने वाले समय में ये चुनौतियाँ हमारे सामने आनी भी हैं और कभी इस प्रकार की घटना होती तो उसके लिए भी त्वरित रूप से जल्दी से जल्दी सहायता मिल जाए, जल्दी से जल्दी उनका समाधान हो जाए।
Bureau report team, top story news.
Preview. Preview.